दो चम्मच ग्लिसरीन, आधी चम्मच गुलाब जल और इस मिश्रण में तीन या चार बूंद नींबू के रस की डाल दें। बस दोस्तों, आपकी रेमेडी तैयार है। मैं आपका दोस्त Ranu Patel आपका दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, यदि आप नए हैं तो चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर लेना। लाइक नहीं किया तो अब यहाँ लाइक कर दो, क्योंकि लास्ट में आप भूल जाते हैं। और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर ही करना यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो। तो फ्रेंड, जो मैंने आपको रेमेडी बताई है उस रेमेडी से क्या होगा, आपके फेस पर क्या असर करने वाली है, अब इसको ध्यान से सुनिए। आपका चेहरा धूप के कारण सांवला हो गया है, आपकी आंखों के नीचे काले काले दाग हो गए हैं, आपके फेस पर पिंपल के दाग जा नहीं रहे हैं, आपका चेहरा रूखा रूखा दिखाई देता है। दोस्तों, यकीन मानना, जो आज के इस वीडियो में मैं आपको रेमेडी बता चुका हूं, आपको एक रात में ही, केवल एक रात में ही इसका असर देखने को मिलेगा। आपका फेस गुलाब के फूल की तरह खिलता हुआ दिखेगा एक रात के अंदर अंदर ही। यह सब मिश्रण करके रात को नॉर्मल पानी से अपना फेस धोके सूती कपड़े से दबा दबा कर पहुंचकर इस मिश्रण को आप अपने पूरे फेस पर लगा लीजिए। सुबह उठते ही नॉर्मल पानी से आप अपना फेस धो लीजिए और आप अपना चेहरा आईने में देखिए। आपका चेहरा ऐसा खिल जाएगा, इतना प्यारा, इतना ब्यूटीफुल आपका चेहरा दिखेगा, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो, यह कोई भी इस रेमेडी को यूज कर सकता है। आप इसको डेली कीजिए, एक महीने तक तो आप इसको डेली कीजिए, एक महीने के बाद हफ्ते में एक एक बार ही यूज करें। आपका चेहरा दिनों दिन निखरेगा, आपका चेहरा दिनों दिन गोरा दिखेगा, आपका चेहरा दिनों दिन एकदम से बेदाग दिखेगा। इस रेमेडी का असर एक दिन में ही आपको दिखाई देगा। तो फ्रेंड, कमेंट में जरूर ही बता देना आज का वीडियो देखकर आपको कैसा लगा। प्लीज फ्रेंड, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर ही कर लेना। नमस्कार।